देखो, रिव्यू की दुनिया में, स्पेशली फिल्म रिव्यू की दुनिया में कौन सही कौन गलत ये आजकल ऑडियंस बखूबी समझ लेती है। और ये फिल्म रिव्यूअर्स या सो कॉल्ड समोसा Critics को यही सेम बात बताना चाहती है कि अच्छे को अच्छा और बुरे को बुरा बोलो वो चलेगा, पर अच्छे को बुरा और बुरे को अच्छा बोलना, वो भी पैसे लेकर, ये अच्छी बात नहीं है। तो वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। बहुत दिनों बाद Bollywood की तरफ से कोई फ्रेश कंटेंट आया है, एक नई स्टोरी, एक न्यू आइडिया, जिसका नाम है चुप। अब इसका नाम एग्जैक्टली चुप ही क्यों रखा गया है वो तो आपको फिल्म देखने के बाद पता चल ही जाएगा, पर जिस तरीके से इस फिल्म की स्टोरी को पूरे फिल्म में रिप्रेजेंट किया गया है ना, I am definitely sure कि कोई एक ऐसा माई का लाल नहीं होगा जो इस फिल्म को बुरा बोलेगा। हाँ, कमियां निकाल सकता है, पर यह नहीं कह सकता कि ये फिल्म बुरी है। And what an acting by Dulquer Salmaan यार, स्पेशली सेकंड हाफ में ये बंदा गजब है यार। एक्टिंग के मामले में Dulquer Salmaan अपनी वर्सिटैलिटी और एक्टिंग स्किल्स को बहुत अच्छे से एक्सप्लोर कर रहे हैं। वैसे आप भी अपने स्किल्स को एक्सप्लोर कर सकते हो। अगर आप एक फ्रेशर हो जिसको अच्छे जॉब की तलाश है, या आप एक्सपीरियंस्ड प्रोफेशनल हो जो बेटर जॉब चाहते हैं, तो Relevel is the best platform for you. Priya Rajput ने रीलेवल का कोर्स लेकर अपने आप को इनेबल किया और इमाबिमी सॉल्यूशंस में उन्होंने सीधा सीनियर बीडीई का रोल ले लिया, वो भी एक अमेजिंग हाइक के साथ। यही नहीं, दस डिफरेंट कैटेगरीज में लास्ट एक साल से रीलेवल ने बारह सौ से भी ज्यादा ऑफर्स दिलाए हैं बहुत से डिजर्विंग कैंडिडेट्स को। बस सिंपली आप फ्री स्किल टेस्ट देकर अपने आप को प्रूव करके पेप्सिको, शाओमी, अपग्रेड जैसे आठ सौ अमेजिंग कंपनीज में इंटरव्यू दे सकते हो और आप रीलेवल पर उनके कोर्सेज के थ्रू उनके टेस्ट के लिए प्रिपेयर भी हो सकते हो। जस्ट एडमिशन फॉर्म फिल करो, जिसके बाद आपका काउंसलर आपकी प्रोफाइल को अप्रूव करेगा कोर्स के लिए। तो जाओ और मेरे डिस्क्रिप्शन के लिंक से आज ही अपना करियर और फ्यूचर दोनों सिक्योर करो, क्योंकि ऐसी अपॉर्चुनिटीज बार बार नहीं आती। Go checkout Relevel today. बात करें फिल्म की तो फिल्म का टॉपिक एक साइको किलर का है जो Critics का Critics बनकर उनके फेक रिव्यूज के चलते उनका मर्डर कर रहा है। इसीलिए मैं फेक रिव्यूज नहीं करता। बट निगेटिव पॉइंट is कि इस फिल्म का वो जो मर्डरर है वो फर्स्ट हाफ में ही रिवील हो जाता है, जिससे Movie का जो सस्पेंस बन रहा था वो स्टार्टिंग में ही कहीं थोड़ा सा खत्म हो जाता है। बट फिर भी क्योंकि ये एक Suspense Thriller स्टोरी है तो कहीं ना कहीं पर ऐसी फिल्मों का सस्पेंस क्लाइमैक्स में ही खुलता है, तो इसी वजह से हमारे दिमाग में भी यही सेम बात चलती रहेगी कि नहीं, there must be something in climax, और उसी दम पर यह Movie आपको लास्ट तक बैठने में मजबूर भी कर देंगी। बट पर्सनली मुझे लगा कि इस फिल्म का क्लाइमैक्स ठीक ठाक था, जो कि और अच्छा हो सकता था। इंप्रूवमेंट के बहुत सारे चांसेस थे, क्योंकि फिल्म के ट्रेलर की वजह से मेरी एक्सपेक्टेशन इस फिल्म से बहुत ज्यादा की ही थी। क्योंकि सबसे पहली बात तो इस फिल्म के डायरेक्टर आर बाल्की सर है, जिन्होंने इसके पहले बहुत सी हटके हटके मूवीज को डायरेक्ट किया है, पा, इंग्लिश विंग्लिश, शमिताभ, पैडमैन वगैरह वगैरह। तो हाँ, ये Movie आजकल के घिसे पिटे Bollywood फ्लिक्स की तरह तो बिल्कुल भी नहीं है। ये भी उनके हटके कॉन्सेप्ट में से ही एक है जिसे लोग देखना चाहते हैं। और वैसे ये फिल्म ऑलमोस्ट सवा दो घंटे की है, जो Suspense Thriller तो है ही, बट फिल्म में डीप एंड डार्क कॉमेडी का भी हल्का फुल्का यूज किया गया है। और भाई साहब, इसे ए सर्टिफिकेशन भी मिला है क्योंकि इसमें काफी ब्रूटल मर्डर्स दिखाए गए हैं, तो बच्चे तो दूर ही रहे।
पूजा भट्ट की एंट्री इंटरवल के बाद होती है, बट जितना भी रोल है उनका, उन्होंने इतने सालों बाद भी अपने एक्टिंग का जलवा दिखाया है। अब देखो, फिल्म का कॉन्सेप्ट डिफरेंट है, फिल्म की कास्टिंग परफेक्ट है, स्टोरी का प्रेजेंटेशन बहुत बढ़िया है और एक्टिंग सबकी दमदार है। और जिस तरीके से रेट्रो सीन्स और रेट्रो गानों का यूज किया गया है सस्पेंस बिल्डअप करने के लिए, वो काफी यूनिक अप्रोच है, जिसकी वजह से ये Movie बाकी Movie से अलग स्टैंड आउट करती है। बट ऐसा नहीं है कि ये Movie हर किसी को पसंद आएगी, क्योंकि अगर आपको सिर्फ Bollywood मसाला ही पसंद है, मसाला से मेरा मतलब है एक्शन, मारधाड़, हाथ से हेलीकॉप्टर रोकना या बाइक को हाथों से उठाना, तो ऐसा कुछ भी इस फिल्म में नहीं है। हाँ, इसके डायलॉग्स मुझे काफी अच्छे लगे, काफी क्रिएटिवली डायलॉग्स को लिखा गया है। और सबसे बड़ी बात, Movie इंडस्ट्री में कैसे किसी भी Movie को बढ़ा चढ़ाकर पॉजिटिवली लोगों के सामने रखा जाता है, उसकी भी पोल खोल इसमें की गई है। और Movie Critics के लिए और इवन ऑडियंसेस के लिए भी अच्छा खासा मैसेज भी ये Movie दे जाती है। तो ओवरऑल ये एक मस्ट वॉच फिल्म तो है, जिसमें थोड़ी बहुत कमियां होने के बावजूद ओरिजिनल कॉन्सेप्ट होने की वजह से ज्यादातर लोगों को ये Movie पसंद जरूर आएगी। मेरी तरफ से इस Movie को ऑनेस्टली 3.5 स्टार्स। और हाँ, मेरे डिस्क्रिप्शन के लिंक से री लेवल पर विजिट करना ना भूले। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।